जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का GURUJI WORLD EXAM STUDY platform में। राष्ट्र हित में शिक्षा, this is dheeraj dwivedi from GURUJI WORLD। दोस्तों, बहुत विशेष डिमांड पर आप सभी के लिए होम साइंस यानी गृह विज्ञान की क्लासेस शुरू कर दी हैं। कोई पेड कोर्सेज नहीं, ए टू जेड तैयारी के लिए आप शामिल होइएगा GURUJI WORLD की super fast quick revision class में। याद रहिएगा, रखिएगा कि आपको इस बार सिलेक्शन लेना ही है। अब वो कैसे लेना है ये आपको खुद पता होना चाहिए। यहां पर मैं आपको बता दूं, एक क्वेश्चन पेपर हम आपको सॉल्व कराएंगे इस वीडियो में, जिससे आपको ये पता चलेगा कि ऐसे 30 क्वेश्चन एग्जाम में ट्रेंड होते हैं कि पैटर्न क्या आता है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और यहां पर पहला क्वेश्चन स्क्रीन पर यह रहा, यूनिसेफ की स्थापना कब हुई? एक चीज और बता दें, यदि आपको सिलेक्शन लेना है तो चैनल को ईमानदारी से परिवार की तरह सब्सक्राइब करें। यहां पर जो आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी जाएगा। आपको बताना चाहूंगा एक्स्ट्रा फैक्ट में कि भाई 11 दिसंबर का समय था, 1946 में न्यूयॉर्क में यूनिसेफ की स्थापना हुई। अब बात करते हैं, थोड़ा सा फैक्ट की तरफ जाते हैं। भाई यूनिसेफ है क्या? यूनिसेफ एक ऐसी संस्था है जो बच्चों की आवश्यकताओं को पूरा करती है। यूनिसेफ का फुल फॉर्म क्या होता है? यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रंस फंड होता है। यूनिसेफ का मुख्यालय कहां पर है अगर ऐसा पूछा जाए तो यह न्यूयॉर्क में है, जो अमेरिका में अवस्थित है। बोलो कोई फैक्ट ऐसा बचता है जो यूनिसेफ के बारे में आपको परेशान करे? जब डिजिट वाले क्वेश्चन आते हैं तो एक और डिजिट वाला क्वेश्चन लेता हूं, यानी पहला और दूसरा, जो बच्चों को बहुत ज्यादा परेशान करते हैं। देखिए, विश्व स्वास्थ्य संगठन को भी साथ में खत्म कर लेते हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना कब हुई? देखिए, अगर मैं बात कर रहा हूं विश्व स्वास्थ्य संगठन, तो मतलब यहां पर बात हो रही है डब्ल्यू एच ओ की। यानी डब्ल्यू एच ओ क्या है इसके बारे में चर्चा करने से पहले पहले हम आंसर को जान लेते हैं। 1948 में दोस्तों इसको जो है यहां पर स्थापित किया गया। अब मैं बताना चाहूंगा आपको कि पूरी डेट 7 अप्रैल 1948 थी। अलग-अलग आंसर आपको देखने को मिल जाएंगे, 1945 भी कहीं पर देखने को मिल जाएगा, लेकिन आपको क्या करना है, 7 अप्रैल 1948 में इसको स्थापित किया गया। डब्ल्यू एच ओ का फुल फॉर्म क्या है? World health organisation. W H O का मुख्यालय कहाँ है? स्विट्जरलैंड के जिनेवा शहर में। कहां पर है? जिनेवा शहर में है। तो ये चीजें आपको याद रखनी है, तो इसलिए इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो 1948 के साथ लॉक हो जाएगा। चलिए, बहुत सुंदर। लिनन तंतु के तने से क्या प्राप्त होता है? दोस्तों लिनन तंतु क्या होता है मैं आपको बताता हूं। पहले ऑप्शन देखिए, जूट का पौधा, फ्लैक्स का पौधा, कपास का पौधा या फिर हेम्प का पौधा। लिनन तंतु की बात की जाए तो ये फ्लैक्स के पौधे से संबंधित है। ये फ्लैक्स पौधा क्या होता है, इसका हिंदी रूपांतरण आपको मैं बता दूं। हिंदी रूपांतरण आपका अलसी के बीज, आपने सुना होगा, अलसी का जो पौधा होता है उसको ही फ्लैक्स का पौधा कहा जाता है। अलसी का पौधा हमारे शरीर के लिए, हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत उपयोगी है। आयुर्वेद में इसका प्रयोग किया जाता है निद्रा यानी अनिद्रा के लिए। आयुर्वेद में इसका प्रयोग किया जाता है थकान के लिए, आंखों की रोशनी के लिए, बहुत चीजों में अलसी के बीज का प्रयोग होता है। तो फिलहाल ऑप्शन जाएगा बी के साथ। अगला, बालक का समाजीकरण कहां से प्रारंभ होता है? जवाब दीजिएगा। बहुत सुंदर। देखिएगा, ये वीडियो अपने चार मित्रों में, अपने चार दोस्तों में जरूर यहाँ पर शेयर कीजिएगा। हर बहन हर भाई से रिक्वेस्ट है कि यदि आपको पूरा फ्री चीजें चाहिए, फ्री में मटेरियल चाहिए, तो आप लोगों को बताइए कि हाँ सिलेक्शन हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। चलिए, <clears throat> बालक का समाजीकरण जो होता है वो दोस्तों होता है परिवार से ही होता है। परिवार यानी फैमिली, ध्यान दीजिएगा, फैमिली एक ऐसा शब्द है दोस्तों जो कहीं ना कहीं एक परिवार को पूरा करता है। यानी परिवार की अगर मैं बात करूं तो उसमें क्या आता है, परिवार तो दो, दो भागों में बंटता है। एक क्या बंटता है, एक एकल परिवार होता है और एक क्या होता है, एक संयुक्त परिवार होता है। पहली बात, एकल परिवार में क्या होता है कि जो माता पिता और उनके अविवाहित बच्चे, संयुक्त परिवार में माता पिता, दादा दादी, ताई ताऊ, चाचा चाची ये होते हैं। लेकिन समाजीकरण बच्चा कहां से सीखता है? परिवार से ही सीखता है। और दोस्तों फिर वो आगे बढ़ता है, समाज में जाता है, परिवार में खेलता है, मैदान में खेलता है। इस तरीके से उसका क्या होता है, उसका जो है प्रारंभ होता है सोशल डेवलपमेंट। अगला क्वेश्चन फाइव नंबर, <clears throat> देखिए, प्रसार शिक्षा शब्द का प्रयोग सबसे पहले 1873 में डॉट डॉट किया गया। ध्यान दीजिएगा, यहां पर ऑप्शन चार आपकी स्क्रीन पर है कि प्रसार शिक्षा शब्द का प्रयोग जो है सबसे पहले किया गया 1873 में। तो एक क्वेश्चन यहीं से बन जाता है कि भाई प्रसार शिक्षा शब्द का प्रयोग सबसे पहले कब किया गया, तो 1873 में। कौन से जगह यानी कौन से विश्वविद्यालय को आप लॉक करना चाहेंगे या लॉक करना चाहेंगी, बताइए। स्वागत है, बहुत सुंदर, क्या बात है। देखिए, अगर क्वेश्चन की क्वेश्चन की बात की जाए तो ये कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के साथ चला जाएगा, नहीं ऑप्शन नंबर सी चला जाएगा। ये क्वेश्चन आपके पिछले एग्जाम में पांच से भी ज्यादा बार रिपीटेड है, मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है। बच्चों का विकास निम्नलिखित का परिणाम है। आपको बताना है कि जो डेवलपमेंट होता है, पहली बात मैं आपको बता दूं, जो डेवलपमेंट होता है दोस्तों ये अनवरत प्रक्रिया है। कैसी प्रक्रिया है? अनवरत प्रक्रिया है, या कि मानी मां के गर्भ से लेकर, मां के गर्भ से लेकर आपके जीवन तक चलती है विकास। अब बात कर लेते हैं चारों ऑप्शन की। छह नंबर का जो आंसर जाएगा वो यहां पर देखा जाए सिर्फ सीखने का, सिर्फ परिपक्वता का, सिर्फ व्यक्तिगत विभिन्नताओं का, या सीखना और परिपक्वता। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन जाएगा डी के साथ। सिर्फ कोई वर्ड नहीं, कहीं भी विकास को सीमित नहीं किया जा सकता, सिर्फ नहीं लगा सकते, केवल नहीं लगा सकते। भाई देखिए, विकास जो परिणाम होता है अधिगम और परिपक्वता यानी मैच्योरिटी से लेकर आप लर्निंग की बात करते हो। क्वेश्चन नंबर सेवन, विश्व स्वास्थ्य संगठन कार्य करता है। जो विश्व स्वास्थ्य संगठन है, हमने अभी आपको बताया कि डब्ल्यू एच ओ जो है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, ये कहां पर है? ये जिनेवा स्विट्जरलैंड का पार्ट है। और मैं आपको बताता हूं, यहां पर अगर हम विश्व स्वास्थ्य संगठन की बात कर रहे हैं तो हमारे पास चार ऑप्शन हैं। हमारे पास चार ऑप्शन हैं दोस्तों। निरोग व्यक्ति के लिए कार्य करता है, समुदाय के लिए कार्य करता है, माता और शिशुओं के लिए कार्य करता है, या फिर ऑल एबव हो जाएगा। बताइए, जवाब दीजिएगा।
सिंपल सा आंसर होना चाहिए मेरे लाल कि भाई ऑप्शन नंबर डी क्यों? देखिए ध्यान दीजिएगा, डी नहीं लगेगा। सिंपल सी बात बताइएगा कि विश्व स्वास्थ्य संगठन आप अगर स्वस्थ हैं तो क्यों कार्य करेगा आपके ऊपर, बताइए? नहीं करेगा ना। तो निरोग का मतलब होता है कोई रोग नहीं, तो ये अगर नहीं है तो फिर ये कैसे हो सकता है भाई? समुदाय के लिए करता है, लेकिन ये यहां पर कैसे हो सकता है? क्योंकि ऑप्शन नंबर ए तो कट चुका है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। यानी इसके अलावा भी कार्य हैं डब्ल्यू एच ओ के। मैं आपको बताता हूं, जैसे आपको टीबी की बात करी जाए, हैजा हो जाए, चेचक हो जाए, एड्स हो जाए, ठीक है, कोई भी बीमारी है विश्व स्वास्थ्य संगठन उस पर कार्य करेगा। लेकिन यहां पर सबसे बेस्ट उपयुक्त आंसर यही होता है कि माता और शिशुओं के लिए। इसके अलावा एक और क्वेश्चन बनता है कि विश्व स्वास्थ्य दिवस हम कब मनाते हैं हर साल, तो वो मनाते हैं सात अप्रैल को मनाते हैं। ये भी क्वेश्चन एग्जाम में ट्रेंड होता है, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। चलिए बहुत सुंदर। प्रोटीन में नाइट्रोजन का परसेंट कितना होता है बताइए? प्रोटीन में नाइट्रोजन का प्रतिशत कितना होता है? देखिए दोस्तों, अगर मैं बात करता हूं यहां पर सोलह परसेंट, या मैं बात करता हूं पंद्रह परसेंट, या मैं यहां पर देख रहा हूं क्या चौदह परसेंट वाले भी बच्चे आंसर कर रहे हैं, या फिर मैं यहां पर देख रहा हूं दोस्तों सत्रह परसेंट। तो फिलहाल अगर मैं बात कर रहा हूं यहां पर ऑप्शन के हिसाब से सोलह परसेंट इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। प्रोटीन में नाइट्रोजन का परसेंट होता है सोलह percent, option number A for America right हो जाएगा, ठीक है। चलेंगे। अच्छा एक चीज बताइएगा, दालें किसका स्रोत होती हैं? तो दालों में सबसे ज्यादा क्या होता है? तो दालों में सबसे ज्यादा प्रोटीन होता है, यह भी दिमाग में बैठा लीजिएगा। हेपेटाइटिस कहा जाता है यकृत शोथ को। यकृत शोथ किसके द्वारा फैलता है? हेपेटाइटिस अगर होता है तो फिर उसमें जो है रीजन क्या होता है? रीजन दोस्तों क्या होता है? तो वहां पर मैं आपको बताऊं कि विषाणु हो जाता है, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। विषाणु का मतलब वायरस, और वायरस की अगर मैं बात करता हूं, ये दोस्तों क्या है, इसके अध्ययन को कहा जाता है वायरो, वायरोलॉजी। एक चीज और मैं बताऊंगा, वायरस की खोज किसने करी है? इवॉन विस्की ने करी है। इवॉन विस्की ने करी है, यह भी आपको दिमाग में बैठा लेना है। चलिए, वर्तमान समय में स्वास्थ्य विज्ञान किस नाम से प्रख्यात है? यानी स्वास्थ्य विज्ञान को बदल दिया गया है, स्वास्थ्य विज्ञान का नाम अब क्या है यह आपको बताना है। बताइए, स्वास्थ्य विज्ञान का आपको नाम बताना है, दिमाग लगाइए क्या आंसर हो सकता है। ऑप्शन ए है हाइजीन, ऑप्शन बी है स्वास्थ्य एवं जन स्वास्थ्य, ऑप्शन सी है preventive medicine and public health, preventive and social medicine. अब देखिएगा दस नंबर का जो आंसर है वो चला जाएगा पब्लिक हेल्थ के साथ, इसलिए इस क्वेश्चन का जो आंसर है सी फॉर चेन्नई हो जाएगा। नेक्स्ट, सामुदायिक विकास कार्यक्रम की धुरी किसे कहा जाता है? सामुदायिक विकास कार्यक्रम की धुरी किसे कहा जाता है दोस्तों? लॉक किया जाए। अगर देखा जाए दोस्तों यहां पर ऑप्शन ए में है प्रसार प्रबंधन को, प्रसार कार्यकर्ता को, ग्रामीण नेता को या प्रसार विशेषज्ञ को। क्या ग्रामीण नेता ही हो सकता है? क्या केवल विशेषज्ञ ही हो सकता है? क्या आप प्रबंधन को लॉक करेंगे? सामुदायिक विकास तो सभी के माध्यम से प्रसार कार्यकर्ता को माना जाता है, इसलिए इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो option number B for brilliant हो जाएगा। नेक्स्ट, संतुलन तालिका किस अवस्था में बनाई जाती है? संतुलन तालिका बैलेंसिंग अगर करनी है तो हम कौन से ऑप्शन को चुनेंगे? साल के अंत में कब बनाई जाती है, किस अवस्था में बनाएंगे आप? साल के शुरुआती दौर में बनाएंगे, साल के मध्य के दौर में, या फिर ए और बी दोनों हो जाएगा। या तो आप साल के अंत में संतुलन तालिका का निर्माण करें या तो आप साल के शुरुआत में करें। तो इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा D for Delhi. Next question, Nickel एवं डॉर्सी के अनुसार मानवीय संसाधन है। ह्यूमन रिसोर्सेज की जब भी हम बात करते हैं, जो हमारे मानवीय संसाधन हैं, निकिल एवं डार्सी के मत के अनुसार अगर हम देखें तो हमारे डी ऑप्शन, डी ऑप्शन तक कौन से ऑप्शन सही होंगे? देखा जाए दोस्तों, यहां पर डॉर्सी और निकिल का कहना है, क्या कहना है भाई? डॉर्सी और निकिल ये मानते हैं कि भाई ज्ञान शक्ति का प्रयोग हम जरूर करेंगे, यानी मानवीय संसाधनों में ज्ञान शक्ति और कुशलता का होना बेहद जरूरी है, इसलिए बी फॉर ब्रिलियंट हो जाएगा। पारिवारिक साधन का प्रकार बताइए। हमने आपको परिवार बताया कि एकल परिवार होता है, संयुक्त परिवार होता है, परिवार दो ही प्रकार का होता है। पारिवारिक साधन पूछ रहा है यहां पर, पारिवारिक साधन के प्रकार हैं, तो पारिवारिक साधन के प्रकार भी दो प्रकार के होते हैं। वो दो प्रकार कौन से हो सकते हैं? एक तो वो हो सकता है मानवीय और एक तो हो सकता है अमानवीय। ये दिमाग में बैठा लीजिएगा, कभी भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। ये भी क्वेश्चन बहुत ही बेहतरीन है, इंपॉर्टेंट पॉइंट की दृष्टि से देखा जाएगा। चलिए, वृद्धि के दौरान बच्चों को किस अमीनो अम्ल की आवश्यकता होती है? अच्छा, आपसे क्वेश्चन पूछता हूं कि अमीनो एसिड्स हमारे शरीर में उनकी संख्या क्या होती है, नंबर क्या है उनका, जरा कमेंट करके बताइए। वृद्धि के दौरान बच्चों को किस अमीनो अम्ल की आवश्यकता होती है? तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूं, हिस्टाडिन आपने नाम सुना होगा, लाइसिन नहीं, थ्रियोनाइसिन नहीं, वेलाइन नहीं, हिस्टाडिन नामक जो है अमीनो अम्ल की आवश्यकता होती है। इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर सी हो जाएगा। इस क्वेश्चन को याद कर लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट, पर्यावरण स्वच्छता का नाम, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, बहुत जबरदस्त। पर्यावरण सुरक्षा, स्वच्छता का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है, जरा बताइएगा। नाम बहुत बदले जा रहे हैं और वो ट्रेंड कर रहे हैं मुद्दे। अभी हमने आपको प्रिवेंटिव हेल्थ वाला ऑप्शन बताया है, वो भी आपको याद रखना है। सोलह नंबर भी आपको याद रखना है कि पर्यावरण स्वच्छता का नाम बदलकर कर दिया गया है, पर्यावरण स्वास्थ्य कर दिया गया है, यानी इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो option number B for brilliant हो जाएगा। चलिए, प्रसार कार्य कार्यकर्ता की बात अभी हमने की, भाई प्रसार कार्यकर्ता की बात अभी हमने की, ठीक है ना। उससे एक क्वेश्चन जुड़ा हुआ आता है, क्या पूछा जाता है? प्रसार कार्यकर्ता का क्षेत्र क्या होता है, बताइए। <clears throat> प्रसार कार्यकर्ता का क्षेत्र क्या होता है? हम कहेंगे क्या असीमित होता है? क्या हम असीमित कह देंगे? क्या हम बहुयामी कहेंगे, निर्धारित कहेंगे, द्वियामी कहेंगे? देखिए टू डायमेंशनल की बात हो रही है और मल्टी डायमेंशनल की बात हो रही है, तो हम बहुयामी को ऑप्शन नंबर बी के साथ हम लॉक करेंगे। बहुयामी होता है, मल्टी डायमेंशनल होता है। और इस क्वेश्चन का जो क्राइटेरिया है, मैं आपको सच बताऊं, ये क्वेश्चन बहुत ही जबरदस्त ट्रेंड हो रहा है, ठीक है ना। आपके एग्जाम में बच्चा यहाँ पर या तो ये मार देता है या तो ये मारता है, लेकिन आपको यहाँ पर इसको ही ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए, हैजा किसके द्वारा फैलता है? देखिए, अगर हम टाइफाइड की बात करें तो ये किससे होता है? जल से होता है। इसी तरीके से आप हैजा की बात कर रहे हो, हैजा, टाइफाइड, इस तरीके से ये जल प्रदूषण से ही होता है। दूषित खाना, दूषित जल, ये हैजा ही इसका ही कारण होता है। और अगर देखा जाए इस क्वेश्चन में 18 नंबर का जो आंसर है वो जल का स्वरूप होता है, जल के द्वारा हैजा होता है। और ये रीजन क्या होता है, फैक्ट अगर मैं देखूं तो बैक्टीरिया का फैक्ट देखने।